ईश्वर के न्याय सबके लिए अलग क्यों होता है? एक प्रेरक प्रसंग। एक बार दो आदमी एक मंदिर के पास बैठे गपशप कर रहे थे। वहां अंधेरा छा रहा था और बादल मंडरा रहे थे। थोड़ी देर बाद वहां एक आदमी आया और वो भी उन दोनों के साथ बैठकर गपशप करने लगा। कुछ देर बाद आदमी बोला, उसे बहुत भूख लग रही है। उन दोनों को भी भूख लगने लगी थी। पहला आदमी बोला, मेरे पास तीन रोटी है। दूसरा आदमी बोला, मेरे पास पांच रोटी है, हम तीनों मिलकर बांटकर खा लेते हैं। उसके बाद सवाल आया कि आठ रोटी, तीन प्लस पांच रोटी तीन आदमियों में कैसे बांट पाएंगे? पहले आदमी ने राय दी कि ऐसा करते हैं कि हर रोटी के तीन टुकड़े करते हैं, अर्थात आठ रोटी के चौबीस टुकड़े हो गए और हम तीनों आठ आठ टुकड़े बराबर बराबर बांट लेंगे। तीनों को उसकी राय अच्छी लगी और आठ रोटी के चौबीस टुकड़े करके प्रत्येक ने आठ आठ रोटी के टुकड़े खाकर भूख शांत की और फिर बारिश के कारण मंदिर के प्रांगण में ही सो गए। सुबह उठने पर तीसरे आदमी ने उनके उपकार के लिए दोनों को धन्यवाद दिया और प्रेम से आठ रोटी के आठ टुकड़ों के बदले दोनों को उपहार स्वरूप आठ सोने की गिन्नी देकर अपने घर की ओर चला गया। उसके जाने के बाद दूसरे आदमी ने पहले आदमी से कहा कि हम दोनों चार चार गिन्नी बांट लेते हैं। पहला आदमी बोला, नहीं, मेरी तीन रोटी थी और तुम्हारी पांच रोटी थी, अतः मैं तीन गिन्नी लूंगा और तुम पांच गिन्नी रखनी होगी। इस पर दोनों में बहस होने लगी। इसके बाद वे दोनों समस्या के समाधान के लिए मंदिर के पुजारी के पास गए और उन्हें समस्या बताई तथा समाधान के लिए प्रार्थना की। पुजारी भी असमंजस में पड़ गया। दोनों दूसरे को ज्यादा देने के लिए लड़ रहे थे। पुजारी ने कहा, तुम लोग ये आठ गिन्नियां मेरे पास छोड़ जाओ और मुझे सोचने का समय दो, मैं कल सवेरे जवाब दे पाऊंगा। पुजारी को पुजारी के दिल में वैसे तो दूसरे आदमी की तीन पांच की बात ठीक लग रही थी, पर फिर भी वह गहराई से सोचते सोचते गहरी नींद में सो गया। कुछ देर बाद उसके सपने में भगवान प्रकट हुए तो पुजारी ने सब बातें बताई और न्यायिक मार्गदर्शन के लिए प्रार्थना की और बताया कि मेरे ख्याल से तीन पांच का बंटवारा उचित लगता है। भगवान मुस्कुरा कर बोले बोले नहीं, पहले आदमी को एक गिन्नी मिलनी चाहिए और दूसरे आदमी को सात गिन्नी मिलनी चाहिए। भगवान की बात सुनकर पुजारी अचंभित हो गया और अचरज से पूछा, प्रभु ऐसा कैसे? भगवान फिर एक बार मुस्कुराए और बोले, इसमें कोई शंका नहीं कि पहले आदमी ने अपनी तीन रोटी के नौ टुकड़े किए, किंतु उन नौ में से सिर्फ उसने एक ही बांटा और आठ टुकड़े स्वयं खाए, अर्थात उसका त्याग सिर्फ एक रोटी के टुकड़े का था, इसलिए वो सिर्फ एक गिन्नी का ही हकदार है। दूसरे आदमी ने अपनी पांच रोटी के पंद्रह टुकड़े किए थे, जिसमें से आठ टुकड़े उसने स्वयं खाए थे और सात टुकड़े उसने बांट दिए थे, इसलिए वो न्याय अनुसार सात गिन्नी का हकदार है। यही मेरा गणित है और यही मेरा न्याय है। ईश्वर का न्याय का सटीक विश्लेषण सुनकर पुजारी जी नतमस्तक हो गए। इस कहानी का सार ये है कि हमारी वास्तु स्थिति को देखने की, समझने की दृष्टि और ईश्वर का दृष्टिकोण एकदम भिन्न है। हम ईश्वरीय न्याय लीला को जानने और समझने में सर्वथा अज्ञानी हैं। हम अपने त्याग का गुणगान करते हैं, परंतु ईश्वर हमारे त्याग की तुलना हमारे सामर्थ्य एवं भोग के तौर पर यथोचित निर्णय करते हैं। धन्यवाद।